अगर आपको भी millet की रोटी खाना तो पसंद है, मगर बनाने से डरते हैं तो ये वीडियो देखने के बाद millet की रोटी बनाना आपके लिए बच्चों का खेल होगा। बिगनर्स को ध्यान में रखते हुए मैंने सारे tips शेयर किए हैं तो अब कोई भी ना ये सुपर सॉफ्ट वेजिटेबल से लोडेड रागी या फिर nachni की रोटी बहुत ही आसानी से बना सकता है। अगर कोशिश अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और एक छोटा सा कॉमेंट लिख के मुझे सपोर्ट करें। तो मैंने सबसे पहले ना कच्चा पपीता ले लिया है, आप चाहें तो इसकी जगह लौकी भी ले सकते हैं। कच्चे पपीते में ना शुगर कम और फाइबर ज़्यादा होता है, तो ये ना डायबिटिक और हार्ट पेशेंट्स के लिए बहुत अच्छा है, इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, डाइजेशन के लिए भी अच्छा है, ये ना टॉक्सिन्स को फ्लश आउट करके पेट को साफ करने में हेल्प करता है। तो मैंने यहाँ पर ना इसको कद्दूकस करके ले लिया है करीब करीब एक कप के जितना। तो अब एक परात लेंगे, उसमें मैं सारी सब्जियाँ डाल रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर एक कप के जितना कच्चा पपीता लिया है कद्दूकस करके, आधा कप मैंने गाजर ले ली है कद्दूकस की हुई, एक चौथाई कप के जितना प्याज लिया है, आप नहीं खाते तो स्किप कर सकते हैं। और मैंने यहाँ पर एक चौथाई कप ना कसा हुआ नारियल भी ले लिया है, ताज़ा नारियल। अगर आपको नहीं पसंद तो आप वो भी स्किप कर सकते हैं। अब ढेर सारा एक कप के जितना ना हरा धनिया काट के ले लिया है, आप अगर मेथी का सीज़न है तो वो भी डाल सकते हैं। थोड़ी सी ना कड़ी पत्ते कट करके डाल दिए हैं, कड़ी पत्ते ज़रूर डालें हर चीज़ में जहाँ पॉसिबल हो। मैंने एक बड़ा चम्मच डाला है अदरक और हरी मिर्ची का पेस्ट, आप इसकी क्वांटिटी भी अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब मैंने ना यहाँ पर सवा कप यानी वन कप और वन फोर्थ कप के जितना रागी का आटा लिया है। इसे nachni, मंडू बहुत सारे नामों से जाना जाता है। अब इसमें ना एक छोटा चम्मच डाल रही हूँ नमक, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लें। एक छोटा चम्मच जीरा डाला है और एक चम्मच ही मैंने तेल डाला है। आप चाहें तो तेल ऑल टुगेदर स्किप भी कर सकते हैं। और फिर मैं इसको मिक्स कर रही हूँ अच्छे से। अभी हम पानी इसमें बिल्कुल नहीं डालेंगे, पहले हमें ना इसको अच्छे से मिक्स करना है क्योंकि सब्जियों के मॉइस्चर से ही ना ये काफ़ी हद तक गीला हो जाएगा। अगर आप लौकी यूज़ कर रहे हैं ना तो ध्यान रखेंगे कि लौकी में पानी बहुत होता है तो उसको थोड़ा सा निचोड़ कर ले, नहीं तो ये एकदम गीला हो जाएगा। अब मैं ना यहाँ पर थोड़ा सा गर्म पानी यूज़ कर रही हूँ, मतलब बहुत ज़्यादा खौलता हुआ गर्म नहीं है बट हल्का सा गर्म पानी है, उससे हम इसको बाइंड करेंगे आटे को। और ध्यान रखना है कि इसका ना हमें कोई सख्त डो नहीं लगाना है, इसका डो हम एकदम ढीला ढीला सा गीला गीला सा ही लगाएंगे ताकि वो ईजीली स्प्रेड हो पाए। ये रोटी ना खाने में बहुत ही टेस्टी भी लगती है और साथ ही ना बहुत Nutritious है, क्योंकि ना रागी के साथ हमने इसमें बहुत सारी वेजिटेबल्स डाल दी ना तो काफ़ी फाइबर भी ऐड हो गया है इसमें। तो अपना एक बार ज़रूर ट्राई करें और अगर आप बिगनर हैं ना तो बिल्कुल भी टेंशन ना लें, बहुत ही ज़्यादा आसान है रोटी को बनाना। ये वाली रोटी में तो आपको बेलने का भी कोई टेंशन नहीं है, मैं आपको एकदम आसान तरीका बताऊंगी इसको स्प्रेड करने का। तो बस ये देखिए इस तरह से ना एकदम स्प्रेडेबल कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, गीला गीला सा ही आटा होना चाहिए। और अगर आपको ज़रूरत लगे थोड़ी देर बाद ये एब्जॉर्व कर ले तो आप इसमें थोड़ा सा पानी और भी ऐड कर सकते हैं, उसमें कोई टेंशन की बात नहीं है। ये देखिए आटा हमारा तैयार हो गया है। तो बस हम इसको अब थोड़ा सा दो मिनट के लिए रख देंगे ताकि बाकी की तैयारी कर लेते हैं। अब रोटी को ना स्प्रेड करने के लिए मैंने यहाँ पर ना ऑडी का जो इको बेक पेपर आता है ना वो ले लिया है। बहुत ही आसान हो जाता है इससे बनाना और इसको ना आप रीयूज़ भी कर सकते हैं, लाइक आप इसको पोंछ कर रख दें और फिर आप इसको नेक्स्ट टाइम रोटी बनाएं तो भी यूज़ कर सकते हैं।
अगर ये नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप चाहे तो कोई भी हैंकी या फिर कोई भी कपड़ा यूज़ कर सकते हैं। तो मैं पहले बना रही हूँ इस पेपर पे, तो पेपर को हल्का सा गीला कर लिया है ताकि जो डो है ना हमारा वो पेपर पे चिपके नहीं। और उसके बाद ना एक डो बॉल लेंगे और हाथों को गीला करके हम इसको गीले हाथों से ऐसे फैलाते जाएंगे। ये ज़रूर ध्यान रखें कि हाथों को हमें गीला करके ही इसे फैलाना, नहीं तो ये फिर हाथों में चिपकेगा। बीच बीच में अगर आपको ज़रूरत लगे तो हाथों को और भी गीला कर सकते हैं। और इसे आपसे ना जितनी पतली फैलाई जाए ना आप उतनी पतली फैला लें। अगर आप फर्स्ट टाइम बना रहे हैं तो आप थोड़ा सा मोटा भी बनाएंगे तो भी चलेगा। अब ना इसमें थोड़े से होल्स बनाने होते हैं, तो कि थोड़ी सी मोटी होती है ना तो ये अच्छे से इसकी सिकाई हो जाए। तो लेकिन मेरे बच्चे जब छोटे थे ना तो वो बोलते थे ना कि होल्स मत बनाओ, इसमें स्माइली बना दो, तो मैंने इसमें स्माइली बनाया है। अब ना आप कपड़ा अगर आपके पास हो तो आप उस पर भी फैला सकते हैं, तो उसको भी सेम प्रोसेस है। कपड़े को पहले तो अच्छे से मैंने ना पानी के नीचे पूरा गीला कर लिया था और फिर इसको ना थोड़ा सा और पानी लगाकर गीला किया और सेम वे में जैसे हमने हाथ गीले करके किया था ना स्प्रेड, वैसे ही हम इसको भी स्प्रेड कर लेंगे। जैसे मैंने अभी ना बिगनर्स के हिसाब से थोड़ी सी मोटी रोटी बनाई है, बहुत ज़्यादा पतली नहीं है। अगर आपको पतली पसंद है ना तो मैं आपको आगे दिखाऊंगी, आप और भी पतली रोटी एकदम आराम से वैसे ही स्प्रेड कर सकते हैं। ये पता है, ये देखने में आपको जितनी मुश्किल सी या ट्रिकी सी लग रही है ना, ये बिल्कुल भी नहीं है। इससे आसान तो कुछ हो ही नहीं सकता। इनफैक्ट रोटी जो हम बनाते हैं ना गेहूं की, वो भी ज़्यादा डिफिकल्ट है और ये तो ना मेरे लिए स्ट्रेस बस्टर है, बहुत मज़ा आता है ये रोटी बनाने में। तो बस ये इस तरह से स्प्रेड कर ली है ना, किसी भी तरफ से ना कपड़े के नीचे अपना हाथ डालेंगे और रोटी के नीचे सेट करके और इसको बस हम ऐसे पलट देंगे तवे पर। इसको ना पेपर के साथ ही पलटा था और ये देखिए पेपर बहुत ही आसानी से निकल जाता है, हमें कुछ भी एक्स्ट्रा एफर्ट्स नहीं लेने पड़ते हैं। तवे को मैंने ना हल्का सा ऑयल लगा कर ग्रीस कर लिया था, ये ज़रूरी है, नहीं तो रोटी चिपक सकती है। और इसको ना हम सिकने देंगे करीब एक मिनट के लिए और फिर हम हल्का सा ऑयल या घी लगाकर इसको पलट देंगे और इस तरह से हम इसको अलट पलट करके सेक लेंगे। और फिर दूसरे तरफ भी हल्का सा घी लगाकर मैं इसको सेक रही हूँ। आप अगर घी नहीं यूज़ करना चाहते हैं, घी या तेल, तो आप इसमें ऐसे भी इसको प्रेस करते हुए सेक सकते हैं। बस इसको ना सेकने में थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा क्योंकि ना ये थोड़ी सी मोटी भी है और इसमें वेजिटेबल्स वगैरह है, तो ये ना थोड़ा सा मॉइस्चर होने की वजह से थोड़ा टाइम लगता है इसको सेकने में। बस इसको अलट पलट करके हम सेक लेंगे और ये देखिए अच्छे से सिक गई है। इसको ध्यान रखेंगे कि इमीडिएटली हम किसी भी कैसरोल या हॉट केस में रख दें ताकि ये सॉफ्ट रहे। और ये देखिए रुमाल वाली भी है ना, वो भी मैंने वैसे ही डाली। रुमाल बहुत ईजीली अपने आप ही निकल गया, आपको कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। और फिर ना आप दोबारा इसी पेपर पे और या फिर रुमाल पर फिर से रोटी को फैलाकर वैसे ही सेक सकते हैं। ये रोटी काफ़ी Nutritious होती है। रागी का आटा वैसे ही काफ़ी Nutritious है। रागी में ना Calcium दूध से भी ज़्यादा होता है, तो इसे ज़रूर इंक्लूड करें अपनी डाइट में। और हमने इसमें सब्जियां ऐड कर दी है तो ये और भी Nutritious हो गया है। बस इसको बनाने के बाद ना किसी भी हॉट केस में रख दें ताकि ये एकदम सॉफ्ट बनी रहे। और अगर आपको ना पतली रोटी पसंद है तो आप इसकी ना पतली रोटी भी बना सकते हैं। बस इसको ना हल्का सा और भी स्प्रेड करते जाएंगे। एक दो रोटी बनाने के बाद ना आपको एकदम कॉन्फिडेंस आ जाएगा, आप आराम से पतली पतली रोटी भी बना सकेंगे इसकी। ये देखिए कितनी पतली स्प्रेड हो रही है और बहुत ही आराम से होती है, कोई दिक्कत नहीं आती है इसमें भी।
तो आप इस तरह से एकदम पतली रोटी भी बना सकते हैं। आपको मेरी ये कोशिश कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मैंने कोशिश की है कि मैं हर छोटी डिटेल्स भी आपके साथ शेयर करूं ताकि बिगिनर्स भी इसे बहुत ही आसानी से बना सकें। और बेस्ट पार्ट है कि घंटों के बाद भी ना ये रोटी एकदम सॉफ्ट रहती है, तो आप आराम से इसको ना अपने वर्क प्लेस पर भी ले जा सकते हैं लंच के लिए। ये देखिए कितनी ज़्यादा सॉफ्ट है ये, और इसमें ना हमने इतने सारे मसाले और सब्जियां डाल दिए ना, तो ये वैसे भी ना बहुत ही टेस्टी लगती है। आपको इसके साथ ना कोई भी सब्ज़ी वगैरह की भी ज़रूरत नहीं है, तो आप बच्चों को ना टिफ़िन में भी इसे दे सकते हैं। फुल ऑफ न्यूट्रिशन है और बहुत ही मज़ेदार भी लगेगी। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करके एक छोटा सा कमेंट ज़रूर लिखें। अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ मेरे वीडियोस को ज़रूर शेयर करें। आपका हर एक लाइक और शेयर मुझे ग्रो करने में हेल्प करता है और आपके कमेंट्स पढ़ना मुझे बहुत अच्छा लगता है, वो काफ़ी मोटिवेट करते हैं मुझे। आपके पास किसी भी तरह के सजेशंस हों तो आप प्लीज़ मुझसे शेयर करें और अगर हो सके तो आप प्लीज़ हमारे page homemade happiness with Manisha को Facebook और Instagram पर भी फॉलो करें। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye.